दोस्तों अगर आपका एक यूट्यूब चैनल है, आपने चार हज़ार आवर्स का watch time one thousand subscriber complete कर लिया है, तो आपको क्या करना पड़ता है आप ये जानते ही होंगे। आपको एक adsense अकाउंट लिंक या तो क्रिएट करना पड़ता है। तो अगर आपके पास adsense अकाउंट है तो बहुत ही अच्छा है, अगर आपके पास नहीं है तो आप adsense अकाउंट क्रिएट कर लेना। adsense अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना पड़ता है, अपना वैलिड आईडी देके उसको वेरीफाई करना पड़ता है। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करने के बाद आपको google adsense की तरफ से एक पिन भेज दिया जाता है, आपको उसको वेरीफाई करना पड़ता है। तो वो जो पिन है आपको फोर वीक्स के अंदर अपने ही पोस्टल एड्रेस पर मिल जाता है। तो अगर आपने आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, अपना पिन वेरिफिकेशन सब कुछ कर लिया है तो अब आपको क्या करना है, Bank Account ऐड करना है। तो दोस्तों मेरा पिन वेरिफिकेशन करने से पहले ही मेरा जो Bank Account ऐड करने का ऑप्शन मिल गया है। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आपको Bank Account ऐड करना है। दोस्तों वीडियो में सब कुछ बताऊंगा आपको डिटेल्स में, कौन से Bank Account आपके लिए अच्छा रहेगा, कौन सा Bank Account आपको ऐड करना चाहिए, Bank Account नंबर कैसे डालना है, आईएफएससी कोड कैसे डालना है, swift code आपको कहाँ से फाइंड करना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को कंप्लीटली वॉच कीजिएगा, तभी जाके आप अपने adsense पर अपना Bank Account लिंक कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला सवाल ये है कि आपको Bank Account कौन सा ऐड करना चाहिए। तो दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा अगर आपके पास एक प्राइवेट Bank Account है तो आप उसको ऐड कर लीजिएगा। अगर गवर्नमेंट का यूज़ करते हो तो आपको दो तीन दिन लग जाता है पेमेंट आने में, और कभी कभी तो वन हफ्ता भी लग जाता है। तो गवर्नमेंट जो बैंक है उसमें ज़्यादा ही टाइम लगता है, तो इसलिए मैं मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको प्राइवेट बैंक ही सिलेक्ट करना है, प्राइवेट बैंक ही ऐड करना है। प्राइवेट बैंक पर जो है ट्रांजैक्शन बहुत ही जल्दी हो जाता है और आपको तीन चार दिन वेट करना नहीं पड़ता है। आपको एक दिन या तो दो दिन के अंदर ही आपका पेमेंट रिसीव हो जाता है। तो यहाँ पर आप जैसे तो मैंने बैंक ऑफ इंडिया का एक अकाउंट क्रिएट किया है, मैंने कुछ ही दिन पहले इसको क्रिएट किया है, आप देख सकते हो। यहाँ पर मैं शो करवा रहा हूँ, आप देख सकते हो। तो आप ये जानते ही होंगे कि बीओआई जो बैंक है वो प्राइवेट बैंक है, मैंने इसलिए इसको क्रिएट किया है। और दोस्तों मैंने सुना कि ट्रांजैक्शन में बहुत अच्छा होता है। अगर आप चाहो तो अगर आपके पास एक एचडीएफसी बैंक है तो आप उसको ऐड कर सकते हो, अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक है तो आप उसको भी ऐड कर सकते हो। तो अगर आप एक गवर्नमेंट बैंक ऐड कर रहे हो तो अगर आपके पास प्राइवेट बैंक नहीं है तो आप अभी के लिए आप कर सकते हो, आपको पेमेंट थोड़ा धीरे मिलेगा। तो अगर आपके पास एक प्राइवेट अकाउंट है तो आप बिना झिझक के अपना प्राइवेट अकाउंट ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों कैसे अपना नाम वगैरह डालना है, कैसे आपको Swift code फाइंड करना है, अपने adsense में कैसे डालना है और अकाउंट नंबर कैसे देना है, आईएफएससी कोड कैसे देना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उसके लिए मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन की ओर ले जाता हूँ और आपको कैसे Bank Account ऐड करना है मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। और दोस्तों उसके पहले एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आपने आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं किया है, अगर आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो ये वीडियो आप जाके देख सकते हो। इस वीडियो में मैंने कंप्लीटली जानकारी बताया है कैसे आप अपने आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हो, वो भी पैन कार्ड से बहुत ही जल्दी हो जाता है। तो वो प्रोसेस आप देख सकते हो मैंने कैसे आइडेंटिटी वेरिफिकेशन किया है। और दोस्तों मेरा चार पाँच दिन के अंदर ही मेरा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। तो कैसे करना है ये वीडियो आप जाके देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं यहाँ पर अपना जो इन्फॉर्मेशन है गलत दे देते हैं, इसलिए जो है उनका पेमेंट रुक जाता है या तो कभी भी उनका जो पेमेंट है वो Bank Account में रिसीव नहीं होता है, इसलिए ये प्रॉब्लम शो होता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है मैं कैसे इसको फिलअप करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों तो बेनिफिशियरी आईडी ये ऑप्शनल है, अगर आप इसको चाहो तो फिलअप कर सकते हो, अगर आप चाहो तो इसको फिलअप भी नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको इसको छोड़ देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो नेम ऑन Bank Account, तो जिसका Bank Account आप ऐड करना चाहते हो उनका नाम यहाँ पर डाल देना है। दो नंबर पर देख सकते हो बैंक नेम, जिस भी Bank Account आप ऐड करने जा रहा हो, जैसे कि ICICI bank, HDFC bank, state bank, यहाँ पर उन्हीं बैंकों का नाम डालना है। तो जो भी Bank Account आप ऐड कर रहे हो उसी Bank Account का नाम यहाँ पर डालना है। तो डालने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आईएफएससी कोड। तो आईएफएससी कोड आपके Bank Account के खाते पर ही मिल जाएगा, आपको आईएफएससी कोड देखने को मिल जाएगा। आपको वहाँ पर आईएफएससी कोड डाल देना है। आपका बैंक जो भी है आपको आईएफएससी कोड डाल देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Swift bic. तो ये कोड क्या होता है, अगर आपके बाहर से पेमेंट वगैरह आता है तो इसको बोलते हैं Swift code. ये एक इंटरनेशनल कोड है। तो आपको इसको कैसे फाइंड करना है, यहाँ पर आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। आपको क्या करना है, अपना Bank Account का नाम डाल के और आपको Swift code सर्च कर लेना है। ऑटोमेटिक ये पेज खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है आपको सभी बैंक का Swift code मिलता है। तो आपका जो भी, आपका जिस भी Bank Account में आपका खाता है, यहाँ से उसी Bank Account का नाम सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर आपका जो भी Bank Account है यहाँ पर उसी बैंक का नाम यहाँ पर आपको फाइंड करना है। सभी बैंक का नाम जो है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बैंक ऑफ इंडिया में सिलेक्ट कर देता हूँ मैं, जो कि मेरा बैंक ऑफ इंडिया में खाता है। तो यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद आप 3 नंबर पर देख सकते हो दोस्तों, सिलेक्ट स्टेट नेम। तो यहाँ पर अपना स्टेट, आपका जो भी स्टेट है, आप जो भी स्टेट में रहते हो उसको सिलेक्ट कर देना है। आपको स्टेट सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हो, देख सकते हो सिलेक्ट सिटी नेम। तो यहाँ पर अपना जो भी सिटी है, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है, आपको उसको, आपको उसी का नाम यहाँ पर फाइंड करके उसको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद then यहाँ पर आप देख सकते हो, सिलेक्ट करने के बाद आप 5 नंबर पर देख सकते हो अपना ब्रांच सिलेक्ट करना है। आपका जो भी ब्रांच है उसको सिलेक्ट कर देना है। आपका जो भी ब्रांच है आपके खाते पर ही रहेगा, आपको उसको देख के यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। आपका खाता किस ब्रांच पर है उसको सिलेक्ट कर देना है। तो सिलेक्ट करने के बाद आपका जो है Swift code शो हो जाएगा। आप यहाँ पर अपना Swift code दे सकते हो, या तो अगर आपको नहीं मिलता है तो अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी सवाल है, ब्रांच में जाके पूछ सकते हो, वो आपको Swift code दे देंगे। अगर वो कोई भी क्वेरीज वगैरह करते हो तो आपको बोलना है कि मेरे, मेरे बाहर से कुछ पैसा आएगा तो मुझे Swift code दे दो, तो वो दे देंगे, 100% आपको देंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अकाउंट नंबर, यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट नंबर पर, यहाँ पर आप देख सकते हो स्विफ्ट, Swift bic के नीचे आप देख सकते हो अकाउंट नंबर। तो आपका जो भी खाता नंबर है, आपका 12 डिजिट या तो 13 डिजिट का जो भी खाता नंबर है आपको यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद आप देख सकते हो रीटाइप, रीटाइप अकाउंट नंबर, तो यहाँ पर आपको वही अकाउंट नंबर सेम डालना है। यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए यहाँ पर आप ऊपर जो अकाउंट नंबर डालोगे नीचे भी सेम वही अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर देना है कंफर्मेशन के लिए, ठीक है। यहाँ पर डालने के बाद आपको क्या करना है, चलिए मैं इसको फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपना bank account number, name, IFSC code, swift code सब कुछ यहाँ पर दे दिया है। अब मैं यहाँ पर देख सकते हो नीचे मैं यहाँ पर सब सेव पर क्लिक करूंगा। अपना डिटेल्स वगैरह दे दिया है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे सेव पर क्लिक कर लेना है। अगर आपका ये टिक है तो आपको कोई भी छेड़खानी नहीं करना है, अगर आपका ये टिक नहीं है तो इसको आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको और एक बार, यहाँ पर आपको और एक बार अपना डिटेल्स चेक कर लेना है। चेक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने सेव पर क्लिक कर लेना है। तो ये थोड़ा लोडिंग लेगा और आपने जो डिटेल्स दिया है वो सेव हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो Bank Account है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो bank transfer to bank account, यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा लास्ट 4 डिजिट जो है अकाउंट नंबर का शो हो रहा है। और यहाँ से आप मैनेज पेमेंट मेथड पर क्लिक करके अपना Bank Account मैनेज भी कर सकते हो। अगर आपने Bank Account ऐड कर लिया तो यहाँ पर आपको कोई भी छेड़खानी नहीं करना है। अगर आप छोटा सा भी मिस्टेक कर लेते हो तो आपका जो पेमेंट है वो रुक जाएगा।
तो अगर आपको ये ऑप्शन दिखने को नहीं मिल रहा है, अगर यहाँ पर Bank Account add करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो आपको क्या करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। पेमेंट ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हो पेमेंट्स अकाउंट, तो यहाँ पर आपको सीधे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अगर आपका ये पहला नंबर पर सिलेक्ट करा हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं सिलेक्ट करने के बाद जो है मेरा अकाउंट जो है सिलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा डॉलर वगैरह शो नहीं होगा, Bank Account add करने का ऑप्शन जो है यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको दूसरा वाला सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो यूट्यूब इंडियन यूएस डॉलर, तो यहाँ पर आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हो आपका डॉलर भी शो हो जाएगा, आपका यूट्यूब का अर्निंग कितना था, और यहाँ पर आप देख सकते हो आपका Bank Account भी शो हो जाएगा। यहाँ से आप ऐड भी कर सकते हो, अगर आपने ऐड कर लिया तो बहुत ही अच्छा है और यहाँ पर अपना अर्निंग भी शो हो जाएगा। तो दोस्तों INSTAGRAM पर बहुत ही ऐसा मैसेज आता है कि हमारा डॉलर शो नहीं हो रहा है, Bank Account add करने का ऑप्शन जो है शो नहीं हो रहा है, तो आप मुझे कुछ सोल्यूशन बताइए। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, पेमेंट्स अकाउंट पर आपको क्लिक करके मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ। पेमेंट्स अकाउंट पर क्लिक करके अगर आपका AdSense India US dollar select करा हुआ है तो आपको YouTube India US dollar select कर देना है। तो आपका जो Bank Account add करने का ऑप्शन और आपका डॉलर वगैरह शो हो जाएगा, अपना आपका यूट्यूब का कितना अर्निंग हुआ है सब कुछ शो हो जाएगा। तो I hope guys आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस रिलेटेड कंटेंट इस यूट्यूब चैनल पर आपको हमेशा देखने को मिलेगा। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सिलेक्ट कर लेना, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप वीडियो सबसे पहले देखें। तो मिलते हैं किसी और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thanks for watching this video.